हाँ तो भाई ये कमेंट्स मेरे को बड़े टाइम से आ रहे हैं, मतलब कि भाई हमने अभी न्यू बाइक ली है और हीट बहुत हो रही है। तो ये कमेंट्स आ रहे थे भाइयों के कि भाई हमने अभी अभी न्यू बाइक परचेज़ की है और भाई बहुत हीट कर रही है, बहुत हीट कर रही है। तो भाई ऐसा क्यों है? मैं आपको मतलब टेक्निकल टर्म्स में तो नहीं जाऊंगा बड़ा ज़्यादा, छोटी वीडियो होगी, नॉर्मल आपको समझा दूंगा, बस इतना बता दूंगा कि क्यों KTM इंजन्स जो हैं वो हीट करते हैं इतना ज़्यादा, ठीक है। तो भाई पहला तो सभी यही समझाते हैं कि यही बताते हैं अपनी वीडियोज़ में कि भाई पहले जो इसका एग्जॉस्ट था बी एस फोर इंजन्स में, तो एग्जॉस्ट पाइप जो थी ये इंजन के साइड से, इंजन के साइड से होके आती, मतलब कि इंजन के साथ साथ होके आती थी, तो वो भी एक इशू था, ठीक है। लेकिन वो इतना बड़ा इशू नहीं था। जो मेन कारण है, मेन जो इशू है वो क्या चीज़ है जिससे कि KTM के इंजन इतने हीट होते हैं। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हाफ पे पहुंच गया मेरा, आपको दिख रहा होगा टेम्परेचर गेज हाफ पे पहुंच गया। और मैं अभी आपको बता दूं मैं कितना चल के आया हूं। ट्रिप वन देखो, सिक्स मिनट थ्री मिनट का मेरा कोल्ड स्टार्ट था, थ्री मिनट का मेरा, और उसके बाद तीन मिनट लगे मुझे मेरे घर से यहाँ पहुँचने तक। तो देख लो तीन मिनट में आधी हीट हो गया, टेम्परेचर गेज आधा पहुँच गया, ठीक है। तो ऐसा क्यों है भाई? देखो टेक्निकल टर्म्स में नहीं समझाऊंगा, नॉर्मली आपको बता दूंगा जिससे आपको आइडिया हो जाए कि ऐसा क्यों होता है, जो KTM की बाइक्स हैं वो इतनी हीट क्यों करती हैं। तो फर्स्ट फैक्टर तो ये था कि जो बंदे बताते हैं, काफ़ी ज़्यादा ही आपने यूट्यूब पे वीडियोस देखी होंगी कि पहले एग्जॉस्ट पाइप जो थी ऊपर से आती थी तो इंजन ज़्यादा हीट होता था, तो ये एक कारण था, ठीक है। लेकिन वो उस सोल्व कर दिया बी एस सिक्स इंजन में, फिर भी क्यों हो रहा है? तो इसलिए हो रहा है देखो, क्योंकि जो KTM के इंजन हैं इसमें क्या किया गया है कि हाई कंप्रेशन इंजन बनाए हुए हैं, कंप्रेशन रेशो जो है वो हाई रखा हुआ है, जिससे क्या है कि फ्यूल जब फर्स्ट स्ट्रोक से इन होगा आपके, मतलब इसके अंदर फर्स्ट स्ट्रोक के अंदर इन होगा, तो क्या होगा कि अब वो कंप्रेशन रेशो यानी कि मान लो इतना पेट्रोल आपकी बाइक के अंदर आया, ठीक है, मतलब आपके उस स्ट्रोक के अंदर आया, फर्स्ट स्ट्रोक के अंदर इतना पेट्रोल आया, तो जब स्ट्रोक ऊपर जाएगा तो जो उसके इन और आउटलेट हैं वो दोनों ब्लॉक हो जाएंगे, आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ठीक है, वो दोनों ब्लॉक हो जाएंगे और जो हमारा पिस्टन है वो ऊपर जाएगा तो वो उसकी डेंसिटी जो है बिल्कुल बढ़ा देगा। पहले इतनी थी डेंसिटी, ठीक है, पेट्रोल इतना था, लेकिन फिर वो उसको कंप्रेस कर देगा, कंप्रेस समझते हो ना, कंप्रेस यानी कि प्रेस कर देना उसको, इतने को इतना बना देगा, प्रेस कर देगा, और फिर ऊपर जो स्पार्क प्लग लगा होता है वो स्पार्क प्लग उसको स्पार्क करेगा, और वो जो पेट्रोल होगा जो इतने से हमने उसको कंप्रेस कर दिया, पिस्टन ने जो कंप्रेस कर दिया होगा उसको क्या है कि वो एकदम से ब्लास्ट करेगा, पेट्रोल ब्लास्ट होगा। मतलब जितनी ज्यादा पावर, क्या है कि कंपनी वाले ये चाहते हैं कि हम सिंगल सिलेंडर में इतनी ज्यादा पावर यूज कर सकें, ज्यादा से ज्यादा जो है हम पेट्रोल को कंप्रेस कर सकें। वैसे ड्यूक थ्री नाइनटी, अब ड्यूक थ्री नाइनटी एक कॉर्निंग रॉकेट बनाया हुआ है ऐसी बाइक के जो अफोर्डेबल प्राइस पे इतनी ज्यादा पावर देती है, फोर्टी टू और forty three point five B H P तक की पावर देती है वो, ठीक है। इतने कम प्राइस पे आपको इस सेगमेंट में कोई भी और कंपनी की बाइक नहीं मिलेगी जो आपको इत-, इससे ज़्यादा पावर देगी, ठीक है। तो यानी कि नॉर्मल सा फैक्टर मैं बता देता हूँ, जितना ज़्यादा कंप्रेशन रेशो होगा उतना ही ज़्यादा वो पावर भी प्रोड्यूस करेगा और उतना ही ज़्यादा वो हीट भी जनरेट करेगा। अब आप बोलोगे कि भाई ठीक है, ये तो समझ आ गया कंप्रेशन रेशो की वजह से वो पावर भी ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है तो उसकी वजह से हीट भी प्रोड्यूस कर रहा है, तो क्या कंपनी वालों ने मतलब कूलिंग सिस्टम्स वगैरह वो सही नहीं रखे हैं? वो बिल्कुल सही है। देखो तो मेन कंपनी वालों ने फोकस किया था ट्रैक बाइक के लिए। तो ट्रैक बाइक्स में क्या होता है कि आप स्पीड पे चलाओगे आप बाइक को, ठीक है, तो ट्रैक में क्या है जब स्पीड पे चलेगी तो जो ठंडी हवा आ रही होगी ट्रैक पे जब बाइक चलेगी तो हवा भी आ रही होगी तो उससे भी इंजन कूल रहेगा, ठीक है। लेकिन सीन क्या है, हम लोग इसको नॉर्मल हाईवेज पे चलाते हैं, अब ट्रैफिक भी होता है वहाँ पे, हम ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे हम स्पीड चलेंगे हंड्रेड प्लस ही स्पीड रखेंगे, कोई स्पीड कम नहीं करेंगे, तो हम स्पीड स्लो में चलते हैं तो जितना स्लो चलेगी बाइक उतना जल्दी हीट कर देगी। मैंने आपको भाई तीन मिनट में हाफ पहुंच गया, ठीक है, टेम्परेचर के मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। तो ये बात है, इसीलिए KTM engine जो है ज़्यादा हीट करते हैं। और वो कोई फैक्ट नहीं था कि जो एग्जॉस्ट पाइप है वो इंजन के साइड से आती थी पहले, वो कोई फैक्ट नहीं था, ठीक है, था बट बहुत कम उसका इसमें हाथ है कि भाई इंजन गर्म हो जाना, ठीक है, इतना ज़्यादा। तो ये बात थी। और बी एस सिक्स इंजन में क्या किया वो कंपनी वालों ने कि थोड़ा इसका कंप्रेशन रेशो और ज़्यादा बढ़ा दिया। नॉर्मल आप मतलब ये याद रखो कि कंप्रेशन रेशो जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करेगा इंजन और उतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा। इसीलिए जो है जितनी ईजी लैंग्वेज में आपको समझा सकता था मैंने वैसे समझा दिया, टेक्निकल टर्म्स में समझाने लगता तो भाई बहुत ही ज़्यादा लंबी वीडियो बन जाती। I hope guys आपको समझ आ गया होगा कि क्यों KTM के इंजन जो हैं वो इतने ज़्यादा हीट करते हैं थोड़े टाइम में। ये सब रीज़न थे इसके और ऐसा ही रहेगा भाई। आप बोलोगे कि KTM engine बहुत हीट होते हैं, ये इसका डिस मतलब कौन से हैं इसके, तो कौन से नहीं है भाई, ये एक रेसिंग इंजन है, ट्रैक फोकस्ड बाइक बनाई गई है, ये जो KTM ने बनाई है ट्रैक फोकस्ड बाइक्स हैं। तो भाई इनमें होगा जितना ज़्यादा कंप्रेशन रेशो उतनी ज़्यादा पावर और उतना ही ज़्यादा हीट। ड्यूक 390 ले लो तो उसमें क्या है कि अब वो जल्द बड़ी ज़्यादा जल्दी हीट हो जाती है, वो पावर भी ज़्यादा प्रोड्यूस करती है। तो उसमें क्या है भाई आ, मतलब हम सोचते हैं कि यार उसमें तो कूलिंग सिस्टम जो है वो ठीक नहीं है, वो सब ठीक है, लेकिन वो सब क्यों किया जाता है प्राइस कटिंग के लिए, ठीक है। क्योंकि अब आप एडवेंचरस 390 जो है वो ड्यूक 390 से ज़्यादा महंगी है, ठीक है। और उसका आप जो रेडिएटर देखोगे वो रेडिएटर कर्व्ड रेडिएटर है और उसमें टू फैंस लगे हुए हैं, ठीक है। क्योंकि कंपनी वालों को पता है कि इस बाइक के ऊपर ऑफ रोडिंग भी की जाएगी, इस बाइक के ऊपर लोग भगाएंगे भी इसको, क्योंकि अब इतना ज़्यादा पावरफुल इंजन भगाएंगे भी, ऑफ रोडिंग भी करेंगे, उसकी जो है लिमिट हर एक जगह पर पुश की जाएगी। तो उसकी वजह से उसमें ऐसा कूलिंग सिस्टम दिया गया है, टू फैंस और कर्व रेडिएटर इतना बड़ा ड्यूक 390 में इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि एक कॉर्निंग रॉकेट है और उसको जो है इसीलिए पावर कट करके जो नॉर्मल 390 सीसी तक की बाइक्स में रेडिएटर देती है वही सेम रेडिएटर सभी में दिया गया है, ठीक है। तो ये वही एक रीज़न था कि क्यों KTM के इंजन इतने हीट हो जाते हैं, फिर चाहे वो 125 सीसी सेगमेंट की बाइक है, फिर चाहे उसकी हाई सेगमेंट की बाइक है, और जो भी सुपर बाइक्स हैं वो उनमें ये सब कुछ होता है, ठीक है। तो I hope guys आपको समझ आ गई होगी कि क्यों जो है KTM के इंजन इतने हीट होते हैं। तो इसमें कोई ये कौन से नहीं है, आप सोच रहे हो कि कौन सा है या कोई मेरी बाइक में प्रॉब्लम है, इशू है, तो वही ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो that's it guys, I hope आपको समझ आ गया होगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हुई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, बहुत अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ आपको किसी को नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइज।
Coming back to life.